तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे और आज हम बात कर रहे हैं Tata Punch creative 1.2 manual transmission की। इसी वीडियो के अंदर इसके सारे Features, Price बताऊंगा और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले इंजन की बात करते हैं। इंजन इसमें 1.2 लीटर रिवोट्रॉन इंजन मिलता है जो ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का है। मैक्सिमम पावर छियासी पॉइंट तिरसठ B H P power generate करता है 6000 आरपीएम पर और मैक्सिमम टॉर्क 115 एनएम पावर जनरेट करता है 3250 आरपीएम पर। तीन सिलेंडर इंजन है, मैनुअल ट्रांसमिशन है। तो कुछ ही ये Features तो इंजन के आपको मैंने बता दिए। अब देखते हैं फ्रंट लुक पर इसमें हमें क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर टाटा की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाएगी। सीधे इसके नीचे ही क्रोम ग्रिल देखने को मिलती है और फिर यहाँ पर ही एक हॉर्न मिलता है, हॉर्न का कुछ स्पेस मिलता है ताकि आवाज़ तेज आए। यहाँ पर लाइट प्रोफाइल की बात करें तो इसमें प्रोजेक्टर हेडलैम्प, हेलोजन हेडलैम्प और एलईडी डीआरएल फ्रंट में देखने को मिलते हैं। नीचे की साइड में आपको देखने को मिलेगा फॉग लाइट, यानी कि फॉग लैंप भी इसमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ब्लैक कलर का बम्पर, फ्रंट बम्पर आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर जाली देख, देखने को मिलेगी। ग्राउंड क्लियरेंस मुझे ठीक-ठाक यहाँ पर दिख रहा है। पूरी कार नीचे से कवर नहीं है, लेकिन बहुत कार ऐसी हैं जो कवर आती हैं। ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जाली भी आपको देखने को मिलेगी जो रेडिएटर में काफ़ी अच्छी हवा जाती है। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं टायर प्रोफाइल की, तो इसमें 16 इंच के एलॉय व्हील मिलते हैं और यहाँ पर टाटा की ब्रांडिंग और फ्रंट में डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिल जाएंगे। तो काफ़ी अच्छे सिस्टम इसमें टायर प्रोफाइल में भी देखने को मिलता है। और इसी में थोड़ा सा ऊपर की साइड में जाएंगे तो वाइपर दो मिल जाते हैं, जो सिंपल वाले वाइपर इस कार के अंदर मिलेंगे। यहाँ पर की कुछ इस प्रकार से मैं दिखा देता हूँ, दोनों पावर की इसमें मिल जाती हैं। तो कुछ इस प्रकार से ये की काफ़ी बड़ी है, ऐसा नहीं है कि छोटी मोटी की है, लेकिन काफ़ी बड़ी की इस कार के अंदर देखने को मिल जाएगी। अब हम थोड़ा सा ऊपर की साइड में देखते हैं तो यहाँ पर हमें रियर व्यू मिरर मिलते हैं और ये पावर है यानी कि इलेक्ट्रिक है और यहाँ पर इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है, वाइट कलर में है। ऊपर की साइड में पावर एंटीना मिल जाता है और रूफ रेल भी देखने को ये ब्लैक कलर की आपको देखने को मिल जाएंगी। तो काफ़ी एक प्रीमियम लुक इस कार का आ जाता है। अब यहाँ से कीलेस एंट्री है और कीलेस एंट्री के साथ में डोर ओपन करते हैं और डुअल टोन में डोर देखने को मिलेगा। और डोर पर क्या-क्या ऑप्शन मिलते हैं, यहाँ पर अनलॉक करने का पूरा सिस्टम मिलता है। नीचे की साइड में चारों विंडो का ऑप्शन मिल जाता है, पावर विंडो का। यहाँ पर रियर व्यू मिरर को सेट करने का ऑप्शन डुअल टोन में मिलता है। कुछ गेट इस प्रकार से, कुछ स्पेस और स्पीकर, बोतल होल्डर, कुछ यहीं पर सब चीज़ मिल जाती है। सीट प्रोफाइल की बात करें तो हाइट एडजस्टेबल सीट इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगी, सिर्फ ड्राइवर सीट, बाकी और कोई सीट नहीं है, आगे पीछे कर सकते हैं। फ्यूल टैंक ओपन करने का एक ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर आपको एसी वेंट मिल जाएगा, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाएगा और साइड में ही लाइट को सेट करने का कुछ ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप फ्रंट का बॉनेट ओपन कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से पूरा बॉनेट सॉरी पूरा डैशबोर्ड दिखाई देता है। और यहाँ पर आप टाटा की ब्रांडिंग स्टीयरिंग पर देख रहे हैं, लेदर का स्टीयरिंग आपको मिलेगा, कुछ स्विच मिल जाते हैं यहाँ पर।
और ये लाइट प्रोफाइल को जलाने के लिए और इधर वाइपर को चलाने के लिए, और ये कुछ मीटर मिलता है कुछ इस प्रकार से। तो मीटर में इलेक्ट्रिक मल्टी ट्रिप मीटर और जो है ग्लव कंपार्टमेंट काफ़ी बड़ा है, डिजिटल क्लॉक और डिजिटल ऑटोमीटर देखने को यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छे Features मिलते हैं। और यहाँ से कुछ इस प्रकार से 220 किलोमीटर की स्पीड भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ से आप देखेंगे तो इलेक्ट्रिक स्टेयरिंग मिलता है, काफ़ी अच्छा है जो पावर स्टेयरिंग होता है, और पूरा डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से डुअल टोन में दिखाई देगा। म्यूजिक सिस्टम में बात करें तो इसमें चार स्पीकर मिलते हैं और टच स्क्रीन सेवन इंच वाला आपको देखने को मिलेगा। Bluetooth connectivity, integrated two in audio और Android Auto, Apple car play, ये सिस्टम इसमें एंटरटेनमेंट मिलता है। चारों इस, सॉरी, चारों इंडिकेटर को एक साथ जला सकते हैं, दो एसी वेंट और नीचे की साइड में एसी और हीटर का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। नीचे की साइड में जाएंगे तो 12 वोल्ट का चार्जर भी मिलेगा, यूएसबी कनेक्ट का भी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छे Features हैं, कुछ स्पेस मिल जाता है। और गियर लीवर ये कुछ आपको मिलेगा फाइव फॉरवर्ड एक रिवर्स में। और यहाँ पर हैंड ब्रेक, कुछ कप होल्डर और सीट बेल्ट को कनेक्ट करने का ऑप्शन, तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। डे नाइट वाला ऊपर की साइड में ये मिरर मिल जाता है, यहाँ से लाइट ऑन ऑफ कर सकते हैं। वैनिटी मिरर यहाँ पर मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं तो कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पर हैंडल मिल जाते हैं छोटे-छोटे, सीट बेल्ट सभी सीटों पर आपको देखने को मिलेगी, हेडरेस्ट एडजस्टेबल वाले मिल जाएंगे सभी सीटों पर। तो कुछ इस प्रकार से ये सारा सिस्टम इस कार में देखने को मिलता है। आपको ये सिस्टम कैसा लगा आप कमेंट करके भी बता सकते हैं। डैशबोर्ड काफ़ी अच्छा प्रीमियम लुक देता है। और अब हम चलते हैं दूसरी वाली सीट पर, पैसेंजर डोर पर, वहाँ पर भी देखते हैं क्या-क्या मिलेगा। तो एयरबैग की बात कर लेते हैं, तो एयरबैग इस कार के अंदर सिर्फ दो मिलते हैं, ज़्यादा नहीं मिलते। इसको करते हैं ओपन। ओपन करने के बाद डुअल टोन में पूरा डोर मिलेगा, वही सारा सिस्टम इस कार में आपको देखने को मिल जाएगा, सॉरी डोर पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर कुछ ये स्पेस है, बोतल होल्डर और स्पीकर, ये सभी सिस्टम वही मिलता है। आगे पीछे सीट को कर सकते हैं। सीट प्रोफाइल में देखें तो हाइट एडजस्टेबल नहीं है, कुछ इस प्रकार से एक साइनिंग वाला सिस्टम यहाँ पर मिलता है। AC vent, air bag, dual tone में वाइट कलर में पूरा ये डैशबोर्ड और कुछ स्पेस नीचे की साइड में ग्लव बॉक्स में देखने को मिलेगा। काफ़ी ठीक ठाक ग्लव, ग्लव बॉक्स भी आपको इस कार में देखने को मिल जाएगा। यहाँ से इसको करते हैं बंद और पिछली वाली सीटों को करते हैं, सॉरी गेट को करते हैं ओपन और सीटों को देखते हैं क्या क्या मिलता है। डोर पर वही सारा सिस्टम मिलेगा, बाकी यहाँ पर कुछ नहीं मिलने वाला। सारा वही पैसेंजर जो फ्रंट में मिलता है उस वही इस डोर पर मिलता है। सीट प्रोफाइल कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगी। यहाँ से देखेंगे तो पिछली वाली सीट पर आर्म रेस्ट और कप होल्डर भी आपको देखने को मिल जाएंगे।
यहाँ से अभी कुछ अंदर बैठकर भी देखेंगे क्या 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 इस कार के अंदर मिलेगा। जैसे सीट बेल्ट यहाँ पर मिल जाती है और यहाँ पर ये आर्म रेस्ट मिल जाता है। सॉरी, यहाँ पर कप होल्डर नहीं मिलते, आर्म रेस्ट ही मिलते हैं। एडजस्टेबल ये हेड रेस्ट हैं और पीछे की साइड में बैठेंगे तो लेग रूम कुछ इस प्रकार से दिखेगा और एसी बेंट होते पीछे की साइड में तो काफ़ी बेटर होता, एसी बेंट इस कार के अंदर नहीं है। अब थोड़ा सेफ्टी फीचर की बात कर लेते हैं तो इस कार के अंदर ABS system, central lock, power door lock, child safety door lock, crush sensor, engine engine check warning का ऑप्शन, ऑटोमेटिक हेडलैम्प, ये सब सिस्टम मिलता है। रियर कैमरा मिल जाता है और थोड़ा सा जैसे कि पार्किंग सेंसर मिल जाता है इसमें, और इसमें कीलेस एंट्री है, ग्लव बॉक्स कूलिंग का भी एक ऑप्शन मिलता है। ये सब चीज़ मिलती है। ड्राइव ड्राइव के दो मोड भी मिल जाते हैं, लो फ्यूल वार्निंग लाइट मिल जाती है, क्रश कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाता है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, एडजस्टेबल स्टीयरिंग मिल जाता है। तो ये सारा सिस्टम इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। और एक बार मैं पीछे का डैशबोर्ड भी आपको दिखा देता हूँ जो ब्लैक कलर में है, तो कुछ इस प्रकार से दिखता है। और इसके जो है फ्यूल टैंक की बात करें तो फ्यूल टैंक सैंतीस लीटर का आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा लेफ्ट साइड में। पीछे वाले टायर में ड्रम ब्रेक आपको देखने को मिलेंगे और माइलेज 20.9 किलोमीटर का देती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर डिस्क ब्रेक नहीं मिलते, ड्रम ब्रेक मिलते हैं। 20 किलोमीटर का ये एवरेज देती है और पीछे की साइड में टेल लाइट आपको पीछे देखने को मिल जाएंगी। तो ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिलते हैं। टाटा का लोगो, पंच पीछे लिखा हुआ, कैमरा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछला वाले बम्पर पर रियर पार्किंग सेंसर भी हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफॉगर, वाइपर, ये ऑप्शन भी इस कार में मिलते हैं। पीछे लाइट भी है और रूफ कुछ इस प्रकार से हमें देखने को मिल जाएगी। तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिलते हैं। और अब हम बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। तो बूट स्पेस इसके अंदर तीन सौ छियासठ लीटर का मिल जाएगा। थोड़ा सा बात करते हैं इस कार की लेंथ की। अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम की लेंथ मिलेगी, विड्थ सत्रह सौ बयालीस एम एम की, हाइट सोलह सौ पंद्रह एम एम की मिलती है। और बात कर लेते हैं इस कार के Price की, तो एक्स शोरूम Price आठ लाख सैंतालीस हज़ार और वहीं पर ऑन रोड Price नौ लाख इक्यावन हज़ार देखने को मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना।